मैंने अपने पौधों के लिए बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र बनाया है। इसको कैसे बनाया है वीडियो में देखिएगा ज़रूर। ये मैं क्या चीज़ डाली हूँ, ये सारी जानकारी बताऊँगी। देखिए कितना अच्छा पावरफुल कि आपके पौधे सर्दियों में कोई भी पौधा ख़राब नहीं होगा। इसमें तीन चीज़ से मैंने बनाया, हल्दी, गुड़, नींबू। आप लोगों को तरीका जानना है तो वीडियो को पूरी देखिए। ना सोचिए कि ये गुड़ और हल्दी लेके बैठी है, इसका क्या करने वाली है। इसका मैं गजब टॉनिक अपने प्लांटों के लिए बनाने वाली हूँ। तो अगर आप भी अपने प्लांटों में ये डालना चाहते हैं तो वीडियो को पूरी देखिएगा और देखिए, ये हमारे प्लांट को कभी ख़राब नहीं होने देगा, बहुत ही अच्छा टॉनिक है। और क्योंकि इस जो अब सर्दी आ गई है तो सर्दियों में सूरज की रोशनी कम हो गई है, क्योंकि पौधे हमारे उसी से अपना भोजन बनाते हैं सूरज की रोशनी से, है ना जी? तो इसीलिए मैं किसी पौधे में धूप लग पाती है बराबर, किसी में नहीं लग पाती है। तो ये मैं जो पौधों के लिए गर्माहट टॉनिक लेके आई हूँ, आप लोग वीडियो में देखिए मैं इसको कैसे बनाती हूँ और इसको कैसे डालना है। Hello friend, welcome to MK garden. तो आप सब कैसे हैं? अच्छे ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आगे एक नई वीडियो लेकर के आप लोगों के साथ बहुत ही खास जानकारी भरी, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो को पूरी देखिएगा। जब तक वीडियो आप नहीं देखेंगे तो पता नहीं चलेगा कि मैं कौन से प्लांट की कौन सी चीज़ की जानकारी देने वाली हूँ अपनी वीडियो में। तो आज मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि देखिए सर्दी आने आ गई हैं। अब हमारे यहाँ आज इतनी तेज़ हवा चल रही है और देखिए मैंने साल ओढ़ रखा है, अब सर्दियाँ हैं तो सर्दियों में हम अपने प्लांटों के देख रेख अच्छे से नहीं कर पाते, तो इसीलिए मैं बहुत ही अच्छा टॉनिक लेके आ गई हूँ आपके और अपने प्लांटों के लिए कि सर्दियों में हम कौन सी चीज़ डालें कि हमारे प्लांट डॉर्मेंसी में न जाएँ और ना ही ख़राब हो, ना ही वो सुस्त हों, एकदम हेल्दी रहें, स्वस्थ रहें। तो क्या चीज़ डालना है, कैसे बनाना है, सारी जानकारी है, तो आप लोग वीडियो को पूरी देखिएगा, क्योंकि सर्दियों में प्लांट हम भी ज़्यादा पौधों की गुड़ाई नहीं कर पाते, क्योंकि हम, हमें भी ठंडी लगती है और हमारे पौधों को भी ठंडी लगती है। क्योंकि देखिए जो सूरज की रोशनी होती है उसी से हमारे प्लांट अपना भोजन बनाते हैं और जो सर्दी के टाइम में सूरज की रोशनी थोड़ा कम हो जाती है, किसी पौधे में धूप लगती है, किसी में नहीं लग पाती, इसके कारण हमारे प्लांट अच्छे से ग्रोथ नहीं हो पाते और ड्रामेंसी पीरियड में चले जाते हैं और सुस्त होते हैं। मिट्टी में बहुत सारी कमियां हो जाती है, फंगीसाइड लग जाता है और मिलीबग माहू ऐसे बहुत सारे कीड़ों का भी अटैक हो जाता है इस टाइम। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि क्या क्या डालना है और आपके घर से है तो आप लोग वीडियो को पूरी देखिएगा, बने रहिएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को जल्दी से एक तरीका बता रही हूँ, देख जो आपके प्लांट को गर्माहट बनाएगा, आपके प्लांट कभी ख़राब नहीं होंगे और आपके प्लांट स्वस्थ रहेंगे। तो ठीक है, शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये दिखा देती हूँ कि देखिए सर्दियाँ आ गई हैं। सर्दियों में हमारे गुलदाउदी के प्लांट कलियों से भर गए हैं। अब इनमें से अगर कोई कीड़े और माहू लग जाएंगे तो हमारा ये प्लांट फ्लावरिंग नहीं करेगा, हम देखते ही रह जाएंगे, कलियां खिल ही नहीं पाएंगे, छोटे-छोटे से फूल खिल पाएंगे और उतने में ही ये मुरझा के गिर जाएंगे। अगर हम इनमें अच्छी चीज़ें, अच्छी टॉनिक, अच्छे स्प्रे करेंगे तो हमारे ये प्लांट भरपूर फ्लावरिंग करेगा और हमारे गार्डन में चार चांद लगाएगा। तो आज इसी से संबंधित है कि हम सर्दियों में क्या चीज़ अपने पौधों में डालें ताकि हमारे पौधों की जो जड़ें हैं वो गर्माहट से भरी रहें और हमारा जो पौधा है वो एकदम स्वस्थ रहे, ख़राब ना हो, मिट्टी में सभी तरह के नमी मिलती रहे और ठंडी में हमारे प्लांट डॉर्मेंसी में ना जाएँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्या लेके रखा है, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये गुड़ और ये हल्दी से क्या होगा। तो ये गुड़ और ये हल्दी हमारे पौधों के लिए रामबाण है। आज मैं इसी से बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र बनाऊँगी और आपको दिखाऊँगी और डाल के भी बताऊँगी। तो देखिए फ्रेंड, जो हमारे जितना भी पुराना गुड़ है, आप लोगों को वैसा ही गुड़ लेना। सारा से सारा कितना भी पुराना गुड़ है, आप वही गुड़ लीजिएगा। ये हमारे पौधों के लिए बहुत ही अच्छा है, सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि पहले बात मैं बता दूँ गुड़ में से क्या क्या पाया जाता है। तो गुड़ में से vitamin B, calcium, iron, magnesium, potassium, fibre, phosphorus phosphorus ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जो हमारे प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं और इसमें बहुत ही सारे पोषक तत्व भी होते हैं जो हमारे पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद और उपयोगी हैं, ठीक है। अब मैं आप लोगों को हल्दी के गुण बना, बता देती हूँ, हल्दी में क्या क्या पाया जाता है। तो हल्दी में देखिए, हल्दी में विटामिन सी पाई जाती है, ठीक है, और इसमें से बहुत सारे ऐसे एंटीवायरल पाए जाते हैं, प्रोटीन पाई जाती है, कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन, मिनरल और कैरोसिन। देखिए ये जो हल्दी है ये बहुत ही ज़्यादा है, हर एक हल्दी के तो बहुत सारे गुण हैं, आप लोग जानते ही हैं। और ये बहुत सारी ऐसी देखिए औषधि भी है जो बहुत ही काम में, दवा में लगती है, ठीक है। कहीं चोट लग जाए तो हम हल्दी का उपयोग करते हैं, कहीं कट जाए तो हम हल्दी का उपयोग करते हैं। हल्दी मतलब एक औषधि है, ये बहुत सारी चीज़ों में लगती है। अब हमारे प्लांटों के लिए, हमारे प्लांटों के लिए हल्दी का उपयोग करते हैं तो हमारे प्लांट की ग्रोथ बढ़ती है। और दूसरी चीज़ है कि हमारे प्लांट की जो जो फंगिसाइड मिट्टी में लगता है वो इस हल्दी का डालने से नष्ट हो जाते हैं, चींटियाँ भाग जाती हैं। तो इस तरह से इनका उपयोग है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो जब ये हमारे जो घर में किचन में रखी हुई चीज़ें इतनी गुणकारी होती हैं तो हम इनको अपने पौधों में क्यों ना डालें? क्यों हम बाज़ार से ऐसी जो चीज़ें लाएँ जिसके बारे में हम ज़्यादा जानते नहीं हैं और डाल देते हैं और हमारे प्लांट ख़राब हो जाते हैं। तो ऐसी चीज़ें हम जैसे नहीं जानते और हम डाल देते हैं तो प्लांट का ख़राब होना तो मुमकिन है, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि इसको कितना कितना डालना है। तो मैं आप लोगों को ये बता दूँ कि अपने ये हल्दी और गुड़ का जो है आप लोग अपने प्लांटों के अकॉर्डिंग बनाइएगा, जितने आपकी मतलब गार्डन में कितने पौधे हैं, कितने कम हैं, कितने ज़्यादा है, उसी अनुसार से आप लोगों को इसको बनाना है। तो पहले आप लोगों को गुड़ को इस तरह से बारीक इस तरह से कर देना, छोटे छोटे टुकड़े में इसको इस तरह से महीन कर देना फ्रेंड। मैं आप लोगों को बना के दिखाऊँगी। और फिर इसको एक दो रात जैसे भी आप इसको रखना चाहें, आठ दिन दस दिन, जैसे भी आप इसको बना घोल करके रख दीजिए। उसके बाद ये बहुत ही अच्छा बन जाएगा। फिर आप इसको सभी तरह के पौधों में पानी ऐड करके डालिएगा। तो मैं आप लोगों को इसमें बना के दिखा रही हूँ।
जैसे हमने इतना यहाँ पे पानी ले लिया है और ये गुड़ इसमें डाल देंगे। इस तरह से ये गुड़ डाल देंगे फ्रेंड। इसमें ये गुड़ डालना है। ये इसमें मैंने गुड़ डाल दिया और फ्रेंड अब इसमें से आप लोगों को ये हल्दी डाल देनी है इस तरह से। ये हल्दी आप ऐसे डाल देंगे। तो ये हल्दी हो गई, गुड़ हो गए। अब इसमें एक चीज़ आप लोगों को और डाल देना है। देखिए मैंने ये बनाया हुआ था, आप लोगों से दिखा दूँ। ये है नींबू का मैं फर्टिलाइज़र बहुत काफ़ी दिन पहले मैंने वीडियो डाला था, तभी मैंने ये भिगो के रखा था। तो देखिए ये मेरा बन गया है, बहुत ही अच्छा। ये एक तरह से एंजाइम बन के तैयार हुआ देखिए मेरा ये नींबू एकदम से सड़ चुका है, पूरी तरह से गल चुका है ये इस पानी में पड़े पड़े। और इसमें नींबू में तो बहुत सारे तत्व होते हैं, विटामिन सी इसमें पाई जाती है, ये हमारे पौधों के लिए बहुत उपयोगी है। तो इस तरह से मैं इसको ज़्यादा नहीं डालूँगी क्योंकि ये पूरे तत्व इसमें मिल चुके हैं, काफ़ी दिन से हो गया। तो जैसे हम एक नींबू लोगे तो इसका एक नींबू का आधा हिस्सा काट करके हम डालेंगे। तो मैं इसमें से देखिए आप लोग बस इतना थोड़ा सा इसमें मैं नींबू मिला दी हूँ। अब ये नींबू मिल गया, अब इसमें तीनों चीज़ मिल गई हैं जो हमारे पौधे के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आप लोग क्या करेंगे, इसको चार दिन के लिए, तीन दिन के लिए, जैसा भी आप लोग टाइम निकाल के इसको रख सकते हैं। जब ये अच्छे से बन जाएगा, इसमें सारे मिलन जितने भी तत्व होंगे पूरे इस पानी में ऐड हो जाएँगे, गुड़ के और हल्दी के और नींबू के, तीनों मिल जाएँगे तो ये बहुत ही अच्छा बन के तैयार हो गया। तो आप इसको रख सकते हैं या फिर मैं आप लोगों को अभी डाल के दिखा भी दे रही हूँ। तो देखिए, मैंने इसको काफ़ी दिन पहले यहाँ, अरे दैया अरे दैया, इतना सुंदर। काफ़ी दिन पहले मैं इसमें से डाली थी और देखिए ये कितना अच्छा सा बन के निकला हुआ है। ये देख लीजिए आप। यहाँ पे ये तो इसको मैं क्या करूँगी, इसको अपने पानी, इस बाल्टी के पानी में ऐड कर लूँगी इस तरह से। ये देखिए कितना गाढ़ा बन के तैयार हो जाता है। तो इस तरह से अगर हम कोई भी चीज़ को रखेंगे तो बहुत ही गाढ़ा और बहुत ही सुंदर तैयार होगा। अब मैं आप लोगों को इसको डाल के दिखा दे रही हूँ, इसी पानी में ऐड कर ले रही हूँ। अब मैंने इसको ऐड कर लिया इस तरह से। अब आप इसको सभी तरह के पौधों में डालिए या छिड़काव करिए, ये बहुत ही अच्छा रामबाण फर्टिलाइज़र बन के तैयार हो गया आपके पौधों के लिए। तो आप इसको उपयोग अपने पौधों में करिए और अपने पौधों को हेल्दी बनाइए, स्वस्थ बनाइए, ताकि आपके पौधे भी आ, सर्दियों में इसी तरह हरे भरे रहें। तो देखिए जैसे ही हमारे कोई पौधे में कीड़े माहू लगे, जैसे मेरा बैगन का प्लांट है, तो इस तरह से हमें इनके ऊपर छिड़काव कर देना है। इस तरह से हम अगर पत्तियों में इस तरह से छिड़काव कर देंगे, आप स्प्रे में बॉटल में भर के स्प्रे कर सकते हैं। तो मैं इस तरह से देखिए इसमें से डाल रही हूँ। इसमें हल्दी और गुड़ और नींबू बहुत सारे ऐसी चीज़ें पड़ी हैं जो हमारे पौधों के लिए बहुत ही उपयोगी है फ्रेंड। तो इस तरह से मैंने इसको डाल दिया। तो आप सभी तरह के पौधों में छिड़काव भी कर सकते हैं इस तरह से कि हमारे पौधों में कोई माहू ना लगे, कोई कीड़ा ना लगे, जितने भी माहू कीड़े लगेंगे सब निकल के बाहर हो जाएँगे। तो इस तरह से आप छिड़काव कर दीजिए।
और देखिए मैं डालने का तरीका भी आप लोगों को बता दे रही हूँ। इस तरह से मैंने सभी तरह के पौधों में डाल दूँगी फ्रेंड, जितने मेरे गार्डन में पौधे रखे हैं सभी में इसको डालूँगी। तो आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love garden love friend. और आप लोग इसका उपयोग ज़रूर करिएगा, बहुत ही अच्छा तरीका है और आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। मारते पौधों में भी जान आ जाएगी और सर्दी में आपके कोई भी पौधा ख़राब नहीं होगा, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।